Hello friends, welcome to yummy tummy kitchenz. आज मेरे किचन में बन रही है Khushka pulav, बहुत ही खुशबूदार मज़ेदार विथ चिकन आलू शोरबा मेरे बेटे की डिमांड पर। कैसा लग रहा है नुमान, बताओ?
हम्म, मम्मी बहुत अच्छा स्पेशल आप बनाए हैं ना मेरा।
हम्म,
हमको बहुत अच्छा लगता है, एकदम अच्छा आप pulav बनाए।
तुम कल बोले थे ना मम्मी को pulav चिकन बनाइए मम्मी।
हम्म।
चलिए फिर शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले एक पैन या कढ़ाई ले लें, उसमें तेल डालें। अब ये तीन आलू है, इसको मैंने बीच से काट लिया है और हल्दी और नमक डालकर इसे फ्राई कर ले, अच्छे से फ्राई कर ले, पूरी गोल्डन ब्राउन हो जानी चाहिए, ठीक है। अब हम इसमें थोड़े खड़े मसाले, एक तेज़पत्ता डालेंगे और दो मीडियम प्याज को स्लाइस्ड करके डालेंगे और इसे इस तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ के जी चिकन के पीसेस। इसे डालकर अच्छे से हम थोड़ा मिलाएंगे। एक टीस्पून के करीब नमक डाल दें, अच्छे से इसे मिक्स कर लें जब तक कि चिकन की हल्की कलर चेंज ना हो जाए। जब चिकन की कलर चेंज हो जाएगी तो अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून अदरक की पेस्ट, एक टेबलस्पून लहसुन की पेस्ट। अच्छे से मसालों को मिक्स कर लें थोड़ा चिकन के साथ। अब डालेंगे सूखे मसाले पाउडर। इसके लिए हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, दो teaspoon coriander powder, half teaspoon garam masala powder. दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी हुई है इंग्रेडिएंट, वहां आप जाकर देख सकते हैं। फिर मसालों को अच्छे से मिक्स कर दें और पानी डाल दें इसमें ताकि चिकन सॉफ्ट हो जाए। पानी डालकर हम इसे ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, दस से पंद्रह मिनट धीमी आंच पर। अभी हम ये pulav बनाने के लिए एक दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसमें एक प्याज को स्लाइस्ड करके ब्राउन कर लेंगे। अब इसी पैन में हम थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे, ज़रा ज़रा सा डालें खड़े मसाले और एक तेज़पत्ता और शाहजीरा हाफ एक टीस्पून डालें, ठीक है। शाहजीरा ज़रूर डालें, उससे pulav में बहुत अच्छी सी फ्लेवर आती है। ये डेढ़ कप चावल मैंने पहले से भिगो के रखे थे। ये gibindbhog या फिर इंडिया गेट का zeera rice आता है, कोई भी महीन चावल जो छोटी चावल होती है बासमती वाली, वो डालें। तो डेढ़ कप चावल के लिए तीन कप पानी ले, तीन कप से थोड़ा सा कम लेंगे, ठीक है। अगर चावल फूले हुए तो, अगर चावल नहीं फूले हुए तो पूरा पूरा तीन कप लें। अब इसमें नमक डाल दें, डेढ़ टीस्पून मैंने नमक डाला है। एंड जब ढक कर बॉयल होने दें, जब पानी पूरा सूख जाएगी, मतलब थोड़ा थोड़ा सा पानी रहेगी ना, उसी टाइम आप एक तवा ले लें, तवा को गैस पे रखें, उस पर कढ़ाई रखें pulav वाली, कढ़ाई या देगची जिसमें भी आप बना रहे हैं, ठीक है। फिर इसमें प्याज की लेयरिंग कर दें और ये एक कप दूध है, उसमें मैंने meetha atar डाला था, वो पहले डालेंगे। फिर थोड़ी सी दूध में food color डाल के, ऑरेंज food color आती वो डाल के अब डालें, तभी ना पुलाव वाली फीलिंग आएगी। एंड एक चमची घी डाल दें, कपड़े से कपड़े पहले रखें, फिर उसके ऊपर ढक्कन डाल के उसे 20 मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ देंगे, 15 से 20 मिनट के लिए। अब चलिए हम चिकन देख लेते हैं। तो चिकन की पानी ऑलमोस्ट देखिए आधी हो गई है। इस स्टेज पे हम एक छोटी सी टमाटर काट के डालेंगे और जो हमारे फ्राई किए हुए आलू थे वो डालेंगे। अब इसे हम ढक कर छोड़ देंगे ताकि आलू भी गलती रहे और मसाला भी सूखने लगे और अच्छे से भून जाए, ठीक है। तो देखिए मसाला इस तरीके से अच्छे से भून गई है। अब इसमें हम ना एक कप पहले से आप गर्म की हुई पानी रखें, उस पानी को इसमें डाल दें ग्रेवी के लिए, ठीक है। और आलू अभी तो मतलब हमने सिर्फ फ्राई किया था, गली तो नहीं थी आलू, तो इस तरीके से गर्म पानी इसमें डाल दें और थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ दें जब तक कि आलू सॉफ्ट ना हो जाए, ठीक है। तब तक हमें धीमी आंच पर इसे रखना है। चलिए पुलाव हमारी दम लग चुकी है, Khushka pulav, इसे देख लेते हैं। वाह क्या खुशबू आ रही है। जब मेरा बेटा स्कूल में था तभी मैंने दिन में ये बना रही थी और जब वो आया तो वो बहुत खुश हुआ कि मम्मी ने पुलाव बनाया है। चलिए देखिए कितनी खुशबूदार, बहुत ही बहुत अच्छी बनी है। तो अब अब देख लेते हैं चिकन की, चिकन और आलू सॉफ्ट हुई है या नहीं। देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अभी लास्ट हम इसमें डालेंगे थोड़े से गरम मसाला पाउडर। हम इसमें पिंच, एक पिंच दो पिंच लेके इस तरीके से छिड़क दें। फ्रेश कटी हुई धनिया पत्ती डालें, स्लिट की हुई हरी मिर्ची डालें एंड ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए सिम होने दें। बस दोस्तों ये देखिए हमारे चिकन आलू शोरबा भी बनकर तैयार है। दोस्तों ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। हम छोटे यूट्यूबर्स हैं, हमें आपकी मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत है। Thank you.